सब्सक्राइब कीजिए होम मेट सॉलुशन्स को और बेल आइकन को दबाईए हेल्थ टिप्स और होम रेमेडिस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका होम मेट सॉलुशन्स में फिर एक नए वडियो के साथ दोस्तों शरीर का वजन और पेट की बड़ी हुई चर्बी घटाना आज एक बहुती मुश्किल काम बन चुका है 2006 में की गई एक स्टडी के मुताबिक दुनिया में सामान्य वजन वाले लोगों के मुकाबले जरुष से जादा याने की ओवरवेट वाले लोगों की संख्या जादा बढ़ चुकी है और आज भी यह धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही है हमारे शरीर में जब जरुष से जादा चर्बी जमा होने लगती है तो इसकी वजय से हमें कई तरह की बिमारिया होने की संभावना होती है जादा तर इन बिमारियों के बारे में हमें पता नहीं चलता है और यह हमारे शरीर के अंदर ही अंदर पनप रही होती है जिससे की एक दिन यह अचानक सामने आ जाती है आज से लगबग 70 से 80 साल पहले तक हमारे देश में एक सामानी वक्ती लगबग 4 से 5 किलो चीनी का सेवन करता था लेकिन आज यह मातरा बढ़कर 10 गुनाज जाता हो चुकी है ऐसे में सवाल उटता है कि आखिर पेट और कमर की लगातार बढ़ रही चर्बी को खत्म कैसे किया जाए और कैसे शरीर का बढ़ा हुआ वजन घटा कर बॉड़ी को डीटॉक्स किया जाए कैसे बॉड़ी का मेटाबोलिजम बढ़ाया जाए जिससे की चर्बी दुबारा ना जमे और बिना थके हम अपने आपको हमेशा एनरजी से भरपूर कैसे रखे अगर आप इन सबी सवालों के जवाब चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखे क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी खास ड्रिंक के बारे में जो की ना सिर्फ शरीर में जमी चर्बी को खत्म करेगी बलकि दुबारा नई चर्बी को बनने से भी रोखेगी जिसकी वज़े से आप बिना किसी डाइटिंग और एक्सेसाइस किये भी अपने आपको पूरी तरह फिट रख पाएंगे जिल लोगों का वज़न जरुरस से जादा होता है उन्हें दूसरे लोगों के मुकाबले किडनी से सम्मंदिद बिमारिया होने के 85 प्रतिशत जादा चांस होते हैं इसके अलावा टाइप 2 डाइबटीज, जोडों में दर्द और ब्लट प्रेशर बढ़ने या घटने के साथ साथ दिल से सम्मंदिद बिमारिया होने की भी बहुत अधिक चांस होते हैं बिमारिया चाहे कितनी भी गंभीर क्यों नहों, हर तरह की समस्या का कही न कहीं समाधान होता ही है पेट की चर्बी या मोटापा बढ़ने पर बॉड़ी को डीटॉक्स करना सबसे जाधा फायदेमन होता है क्योंकि जब हमारे शरीर में चर्बी जमती है तो इसकी सबसे मुख्य वज़ा कुछ ऐसी खाई हुई चीजे होती है जिने हमारा शरीर पूरी तरह से भार नहीं निकाल पाता और वह शरीर में चर्बी बनकर जमा होती जाती है खास कर पेट और कमर वाले हिस्सों पर जमी हुई चर्बी सिधा यही संकेत देती है कि हमारे शरीर में टॉक्सिंस की मातरा बड़ी हुई है जब भी हम ऐसी चीजों का सिवन करते हैं जो कि हमारी बॉडी को डिटॉक्स करें यानि कि जमे हुए बूरे पदार्तों को शरीर से बाहर निकालें तो उस थिती में हमारी शरीर में चमतकारी बदलावाते हैं बोटी को डीटॉक्स करने के लिए आज जो हम ड्रिंक तयार करने जा रहे हैं उसे बनाने के लिए हमें जरूत होगी निम्बू के छिलके, हल्दी, लॉंग, डालचीनी, इलाइची और पिंक रॉक सॉल्ट की दोस्तो सुनने में चाही यह सारी चीज़े साधारन लग रही हो लेकिन अगर इनका सही तरीके से और सही समय पर इस्तमाल किया जाए तो इन साधारन चीजों से भी हमें कमाल के लाब मिल सकते हैं पिंक रॉक सॉल्ट याने की गुलाबी नमक साधारन नमक से 10 गुना जाधा बहतर होता है क्यूंकि इसके अंदर 80 से भी जाधा मिन्रल्स पाये जाते हैं जो कि हमारे शरीर में एक अद्बुद बदलाव लेकर आते हैं और कई तरह की बिमारियों को दूर करने के लिए भी आधा मौजूद है उनकी लिंक के लिए वीडियो के नीचे दिये गए डिस्क्रिप्षन को पढ़े लेकिन अगर आप पिंग सॉल्ट को अरेंज नहीं कर पाते हैं तो उसकी जगहा पर काला नमक या फिर सेंधा नमक और इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप पिंग सॉल को के अंदर ऑइल पाया जाता है जो की वजन घटाने के लिए निम्बू के रस से भी जादा फायदेमन होता है कर लोग वजन घटाने के लिए केवल निम्बू के रस काहीं इस्तमाल करते हैं लेकिन निम्बू के छिलकों से निम्बू के रस के मुकाबले जमी हुई चरबी क दुगनी रफ्तार से खत्म किया जा सकता है इस ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले दो से तीन निम्बू को अच्छी तरह से धोले और उनके छिलकों की उपरी परत को निकाल कर अलग कर ले उसके बाद कुछ दालचीनी की डंडियों को कूट कर बारिक कर ले दालचीनी इसमें हमें गोल वाली इस्तमाल नहीं करना है जो देसी दालचीनी होती है वही इस्तमाल करनी है और उसके साथ ही इसे बारिक करने के लिए मिकसर का इस्तमाल ना करें किसी चटनी बनाने वाले फत्तर खल बत्ता या इमान दस्ता ही यूज करें इसके बाद एक ग्लास पानी को गैस पर कम आज पर गरम होने के लिए रखें हलका गरम हो जाने पर इसमें दो से तीन हरी इलाइची खोल कर छिलके सहिट डालें उसके बाद इसमें दो से तीन निम्बू के छिलके और दो लॉंग डाल कर इसे तीन मिनिट के लिए ढख दे और गैस को सबसे कम आज पर ही चलने दे तीन मिनिट हो जाने के बाद इसमें आदा चमच दालचीनी तीन चुटकी हल्दी और तीन चुटकी पिंक सॉल्ट डाल कर इसे चार से पाँच मिनिट सबसे कम आज पर ही ढख कर पकने दे इसे बनाते समय ढख कर रखना बहुत ज़रूरी है नहीं तो इसमें मोजुस सारे पोशक तत्व भाप के जरीये बाहर निकल जाते हैं पास से चे मिनिट हो जाने के बाद गैस को बंद कर दे और हलका गरम रह जाने के बाद इसका सेवन करें अच्छे परिनाम के लिए इस डिंक का सही समय पर इस्तमाल करना भी बहुत जरूरी है इसमें हमने दालचीनी और लॉंग का इस्तमाल किया है दालचीनी पुरी दुनिया में पाए जाने वाले हर तरह के एंटी ओक्सिडेंट्स में सबसे ज़ादा बहतर मानी जाती है दालचीनी के इस्तमाल से शरीर में जमा हुआ पानी निकलता है साथी मीठा खाने की वज़े से जमी चर्बी और बड़ा हुआ शुगर लेवल भी तेजी से कंट्रोल में आ जाता है इसके साथी लॉंग और हल्दी हमारे मेटाबॉलिजम को तेजी से बूस्ट करती है जिसकी वज़े से हमारे शरीर में चर्बी बनने की प्रक्रिया और धीमी होती जाती है इस तयार ड्रिंक का सिवन रोजाना दिन में खाना खाने के एक घंटे बाद या रात को सोने के आदे घंटे पहले करें लेकिन खाली पेट इस ड्रिंक का सिवन बिल्कुल न करें इसे तयार करने में लगी जादा तर सामगरी हमारे शरीर में गर्माहट पैदा करती है इसलिए अगर आपको ऐसीडिटी की समस्या है या फिर आपका शरीर जादा गरम रहता है तो इस ड्रिंक में एक चमश सौफ भी मिला दें अगर आप लगातार इस ड्रिंक का सेवन करते हैं तो विश्वास माने इसके इस्तमाल से आपको चमतकारी परिणाम प्राप्त होंगे इस ड्रिंक को बनाने में लगी सामगरी बॉडी को तेजी से डिटॉक्स करने के लिए सबसे ज़ादा फायदेमन है बॉडी को डीटॉक्स करने से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है जिससे कि किसी भी बीमारी को हमारा शरीर जल्दी ठीक करने लगता है हॉर्मोंस में संतुलन बना रहता है हमारे शरीर में nutrition याने की पोशक तत्व पूरी तरह से पहुच पाते हैं जिससे कि खाई हुई किसी भी चीज का असर दिखाई दिने लगता है रात के समय अच्छी नीनाती है और metabolism भी मजबूत होता है जो की वजन घटाने के लिए सबसे ज़ादा जरूरी है क्योंकि अगर हमारा metabolism strong होता है तो चर्बी पेदा करने वाली चीजों को खाने के बावजूद भी हमारा शरीर उसे पचा कर शरीर से बाहर कर देता है डीटॉक्स करने से हमारी तवचा और शरीर के सभी अंग लंबे समय तक जवान बनी रहते हैं जिसकी वज़े से हमारी बुड़े होने का समय बढ़ जाता है इस तयार ड्रिंग को रोजाना पीने से पूरे दिन हमारे शरीर में एक अच्ही एनर्जी बनी रहती है और बीना किसी शरीरिक मेहनत के भी यह हमारे शरीर का वज़न कम करती रहती है हमारे शरीर में कई तरह की समस्याएं जैसे की थायरोईड, यूरिक एसिड, पाइल्स, बालों का जढ़ना, त्वचा पर दाग धब्बे होना, रात को नीन न आना और डायबिटीज जैसी बिमारी हमारे शरीर का मोटापा या गलत खान-पान की वज़े से ही होती है अगर आप बताई गई इन में से किसी भी तरह की समस्या से जूज रहे हैं, तो इन सभी विश्यों पर हमारी चैनल पर पहले से ही वीडियो मौजूद है, आप उन वीडियोस को भी जरूर देखे, उन सभी वीडियोस की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे दिये गए डिस्क और अन्त में हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, धन्यवाद